Hello my beautiful souls, welcome to my YouTube channel Tarot with Shivi triple eight. Dear, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे से अपना इनर वर्क कर रहे हैं। अगर आप मेरे चैनल पर आए तो रिक्वेस्ट करूंगी सब्सक्राइब करें इस चैनल को, एंड प्लीज़ अगर मेरा वीडियो पसंद आता है तो like this video. Personal reading के लिए आप मुझे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। लेट्स सी कि आपके पर्सन की करंट एनर्जीज क्या हैं। यहाँ पर डियर जो सबसे ज़्यादा एनर्जी निकल कर आई है वो फाइव की निकल कर आई है। फाइव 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 फाइव, एक तो चार बार फाइव है यहाँ पे, दूसरा फोर्टीन, फोर्टीन भी four plus one is equals to five. एक तो सबसे पहले इस पर्सन की ज़िंदगी के अंदर एक बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन चल रहा है, जहाँ पर हर चीज़ इस पर्सन के अनुसार बद-, मतलब हर चीज़ इस पर्सन के, अ, बुद्धि अनुसार नहीं बदल रही है। डेफिनेटली यहाँ पर जो चीज़ें बदलाव हो रही हैं इस पर्सन की लाइफ में बदल रही हैं, वो पॉजिटिव चेंज इस पर्सन की लाइफ के अंदर हो रहे हैं, लेकिन इस पर्सन को वो चीज़ पॉइंट, पॉजि-, वो चेंज जो है वो पॉजिटिव नहीं लग रहे हैं। ऑब्वियसली बात है, जो चीज़ें आपके अनुसार होती हैं वो आपको पॉजिटिव लगती हैं, और जो चीज़ें आपके अनुसार नहीं होती वो चीज़ आपको पॉजिटिव नहीं लगती, वो चीज़ आपको ऐसा लगता है कि ये मेरी मर्ज़ी का नहीं हो रहा, तो ये सब कुछ बुरा हो रहा है। आपके पर्सन को भी स्ट्रगल फील हो रहा है। देखिए, emotional withdrawal, emotional loss, conflict, defeat, obstacle, challenge, ये सारी चीज़ें दिखा रही हैं कि आपके पर्सन को ऐसा लग रहा है कि बहुत संघर्ष आ गया है जीवन के अंदर, बहुत चैलेंजेस आ गए हैं, बहुत सारे ऑब्स्टिकल्स आ गए हैं, ज़िंदगी में बहुत सारी कॉन्फ्लिक्ट्स हो रही हैं।
लोगों से झगड़े हो रहे हैं, लोगों से वाद विवाद हो रहे हैं, लोगों से बन नहीं रही है, तो इन्हें ऐसा लग रहा है कि सारे जो दुख हैं एक बार में सारे इस पर्सन के ऊपर टूट गए हैं। लेकिन इनको एक चीज़ समझ में नहीं आ रही, जो वो ये कि कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें जो इस पर्सन की लाइफ के अंदर हो रही हैं वो पॉजिटिव वे में हो रही हैं, यानी कि एक पॉजिटिव चेंज इस पर्सन की लाइफ के अंदर चल रहा है। लेकिन ऑब्वियस सी बात है कि जब हमारे विपरीत दिशा में सारे कार्य हो रहे होते हैं तो हमें वो कहीं से कहीं तक पॉजिटिव नहीं लगते। हमें ऐसा लगता है कि ये सारी चीज़ें जो कुछ भी हो रही हैं ये पॉजिटिव नहीं हो रही, हमारी ज़िंदगी ख़राब हो गई, हमारा सब कुछ बिगड़ गया है। जबकि यहाँ पर ऐसा मैसेज आ रहा है कि जो भी इस पर्सन की लाइफ के अंदर हो रहा है बहुत ही पॉजिटिव वे में हो रहा है, जो भी ट्रांसफॉर्मेशन इस पर्सन की लाइफ के अंदर चल रहा है। आपके पर्सन की इस वक्त में स्थिति ये है कि सभी से माफिया मांग रहे हैं। पर्सन पास्ट में इन्होंने जितनी गलतियाँ की हैं, जितने इस पर्सन के अंदर अहंकार थे, दुष्टपन था, ठीक है, जो दुष्ट वाली हरकतें होती हैं ना, सबके अंदर होती हैं। मैं ये नहीं कहती कि आप और मेरे अंदर नहीं थी, ठीक है, सबके अंदर होती हैं, सबके अंदर आ, कुछ ऐसी ज़िद्दी वाली हरकतें होती हैं जो एक टाइम के बाद एक टाइम के बाद यूनिवर्स ख़त्म करता है, ठीक है। सबके अंदर डिस्टॉर्टेड एनर्जी बेसिकली होती है। तो वो एनर्जी मेरे को यहाँ नज़र आ रही है कि अगर इस पर्सन ने इस तरीके की हरकतों के साथ पास्ट में किसी का भी दुख आ, किसी को भी दुख पहुँचाया है, आपके अलावा भी अगर इस पर्सन ने किसी और को दुख पहुँचाया तो सभी के साथ जैसे इमोशनल विड्रॉल दिखाता है कि माफ़ी मांग रहे हैं, जैसे परमात्मा का कॉल कॉल आता है इस पर्सन को कि माफ़ी मांगो, अपनी गुनाहों की माफ़ी मांगो, अपने सारे जुर्म एक्सेप्ट करो, मानो कि तुमने ये गलतियाँ की हैं, मानो कि हाँ तुमसे गलती हुई है, मानो कि तुमने सब कुछ किया है। तो जैसे ना इस पर्सन को एक्सेप्ट करना पड़ता है, इनको मानना पड़ता है कि हाँ मुझसे गलती हुई है, हाँ मैंने किया है, हाँ मैंने गलत किया है, राइट। दूसरा यहाँ पर पर्सन की विजडम बढ़ रही है, इस पर्सन के अंदर नॉलेज बढ़ रही है, ऑटोमेटिक नॉलेज फ्लो हो रही है। जैसे इस पर्सन को ऑटोमेटिक ज्ञान हो रहा है कि मुझे किससे बोलना है, क्या बोलना है और कितना बोलना है। जब आपको पता है कि आपके अंदर ट्रांसफॉर्मेशन पीरियड स्टार्ट होता है तो आपके अंदर से ही आपको आपके क्वेश्चन के आंसर्स मिलने लगते हैं और आप कोई भी सवाल पूछते हैं तो उसका जवाब भी आपको भीतर से मिलने लग जाता है। तो जैसे इस पर्सन को भी इस पर्सन के क्वेश्चन के आंसर्स भीतर से मिल रहे हैं, सारे सवालों के जवाब अंदर से मिल रहे हैं, तो विजडम भी जैसे इस पर्सन की बहुत बढ़ रही है। अभी तो आपके पर्सन जो है वो सकारात्मक नहीं सोच पा रहे हैं क्योंकि सारी जो सिचुएशन बनी हुई है इस पर्सन की सोच के अगेंस्ट बनी हुई है। लेकिन मुझे यहाँ पर जो रीडिंग बता रही है एक पॉजिटिव चेंज इस पर्सन की लाइफ के अंदर हो रहा है, भले ही इसे पॉजिटिव समझ में आए या ना आए। यहाँ पर विक्ट्री सक्सेस की एनर्जी है। इस पर्सन को कहीं ना कहीं हमेशा इस पर्सन के अंदर एक एनर्जी रही है कि मुझे जीतना है, जीतना है, जीतना है। लेकिन कहीं ना कहीं इस पर्सन ने आ, कभी भी विवेक से जीतने की बात नहीं की, कभी भी नॉलेज से जाने की चीज़ें नहीं सोची। इस पर्सन को जीत चाहिए थी तो लोगों को दिखाने के लिए, इस पर्सन को जीत चाहिए थी तो कहीं ना कहीं अपने आप को महान बताने के लिए इस पर्सन को जीत चाहिए थी। उसका जो तरीका था या जो हम कहते हैं इंटेंशन जो थे वो सही तरीके से नहीं थे।
ये पर्सन इसलिए नहीं जीतना चाहते थे कि इन्हें अपना विवेक बढ़ाना है या अपने को नॉलेजेबल बनाना है, कहीं ना कहीं इन्हें अपनी अच्छाई से लोगों को प्रभावित करना है। ऐसी कैसी, ऐसी किसी को सोई, कोई सोच इस पर्सन की नहीं थी, बल्कि इन, इनकी सोच जो थी वो ये थी कि सब आ, मेरे को मानने चाहिए, सब कहने चाहिए अरे वाह तुम तो जीत गए। तो वो एनर्जी कहीं ना कहीं इस पर्सन की थी जो कि विजडम आने के बाद इस पर्सन को समझ में आया है कि मैं एक बहुत ही बड़े ईगो में था। जिस पर्सन की भी ईगो सेल्फ बहुत ज़्यादा एक्टिव होती है उसको इससे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है कि दुनिया उसके बारे में अच्छी सोचनी चाहिए, ठीक है। और जिनका मी जिनका मून जो होता है ना, मून इमोशनली जो स्ट्रांग लोग होते हैं, जिनका मून वीक नहीं स्ट्रांग होता है, उनको रत्ती भर फ़र्क नहीं पड़ता कि तुम उनके बारे में क्या सोचते हो। मतलब अगर तुम उनके बारे में दो बातें सोचते हो तो वो कहेंगे चार अपनी तरफ से और सोच लेना, मेरे को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये ऐसे लोग ना इमोशनली बहुत स्ट्रांग होते हैं, तुम इनके इमोशंस को आहत नहीं कर सकते बहुत जल्दी, इनको बुरा जल्दी लगता नहीं है, ठीक है। अगर तुम्हें ये सही समझेंगे तो एक आध बार तुमको सलाह देने की कोशिश करेंगे, देख लेंगे तुम्हारा नेचर, तो तुम्हें दोबारा सलाह भी नहीं देंगे। लेकिन जो इमोशनली वीक लोग होते हैं, जिनका मून वीक होता है, ऐसे लोग आधी बात बोलेंगे फिर कहेंगे मेरा वो मतलब नहीं था, फिर आधी बात बोलेंगे फिर कहेंगे मेरा वो मतलब नहीं था, फिर आधी बात बोलेंगे फिर कहेंगे मेरा वो मतलब नहीं था। एक तो ये अपनी बात किसी को समझा नहीं पाते, दूसरा अपनी ही बातों से मुकर जाते हैं और कहते हैं मेरा वो मतलब नहीं था। और जो इस, जो इनका वीक, इनका मून स्ट्रांग होता है बर्थ चार्ट में, वो लोग एक बार में बात बोलेंगे, तुमको समझ में आए ठीक, नहीं आए तो ठीक, तुम गलत समझना हो तो गलत समझ लो, सही समझना हो तो समझ सही समझ लो, तुम्हारी इच्छा, ठीक है। दो बातें समझनी है तो दो समझ लो, चार अपनी तरफ से समझनी है तो वो भी समझ लो, ठीक है। ये स्ट्रॉन्ग मून के जिनके लक्षण होते हैं, जिनके अंदर स्ट्रॉन्ग मून एनर्जी होती है, वो बहुत ज़्यादा अपने आप को एक्सप्लेन नहीं करते हैं, ठीक है। उनको बोलना होगा स्ट्रेट फॉरवर्ड बोल देंगे, तुमको जो मानना है उनके बारे में मान सकते हो। बहुत ज़्यादा तुमको समझाने की कोशिश, बहुत ज़्यादा मतलब तुम्हें कहना कि तुमको अपनी मतलब समझाने की कोशिश वो करेंगे नहीं, ठीक है। कॉन्फ्लिक्ट एंड डिफीट की एनर्जी है आपके पर्सन की लाइफ में। कॉन्फ्लिक्ट्स भी लोगों के साथ बहुत सारी हो रही हैं। जैसे इस पर्सन को लग रहा है कि बहुत सारा लोग इसी पर्सन से इस वक्त में झगड़ने बैठ गए हैं, सभी लोग चाहते हैं कि झगड़ें। और इमोशनल लॉस की एनर्जी, ऑब्वियसली बात है कि जब आपका किसी से झगड़ा होता है तो आप इमोशनली वीक पड़ जाते हो, आपको सबसे ज़्यादा इमोशनली मतलब इमोशंस आपके हर्ट होते हैं जब किसी से आपका झगड़ा होता है, आपके फ्रेंड से आपका झगड़ा हो या किसी भी प्राणी से आपका झगड़ा होता है, तो इमोशनली आप बहुत वीक फील करते हैं। आपको लगता है कि इमोशंस मेरे आहत हुए हैं, मेरी भावनाएं आहत हुई हैं। सो कहीं ना कहीं वो एनर्जी मुझे इस पर्सन की नज़र आ रही है। आपको लेकर भी सेम एनर्जी है। अगर आपको लेकर भी जैसे ये पर्सन है बहुत you know emotional थे, तो कहीं ना कहीं uh, आपके साथ भी इस वक्त में जो भी सिनेरियो चल रहा है, आप बात कर रहे हो नहीं कर रहे हो, उन सारी चीज़ों से भी जैसे इस पर्सन की भावनाएं बहुत आहत होती हैं, यानी हर्ट होती हैं। यहाँ ऑब्स्टिकल्स एंड चैलेंजेस, ये पर्सन जो कुछ भी काम करने जाते हैं, जिस भी सक्सेस में you know कोशिश करते हैं कि मैं ये प्लानिंग कर लूँ, मैं वो प्लानिंग कर लूँ, तो बार बार ऑब्स्टिकल आ जा रहा है, चैलेंज आ जा रहा है। तो इस पर्सन की लाइफ में ऐसा क्यों हो रहा है, बार बार ऑब्स्टिकल चैलेंज क्यों आ रहे हैं? कहीं ना कहीं प्रकृति या तो इस पर्सन को दूसरी दिशा में मोड़ना चाहती है, या फिर इस पर्सन को एहसास कराना चाहती है कि आप अपनी गलतियाँ मानें।
ठीक है, आप एक्सेप्ट करें कि आपसे गलती हुई है, आपको मानना पड़ेगा कि आपसे गलती हुई है। आप ऐसा नहीं कर सकते कि आप ये कह दें कि मेरे से तो कोई गलती नहीं हुई है, मुझे नहीं मानना है, मैं तो बिल्कुल सही इंसान हूँ और ऐसा और वैसा। इससे प्रकृति इस पर्सन से कह रही है कि आपसे गलती हुई है, आपको मानना पड़ेगा, और जब आप मानेंगे इस चीज़ को तब जाकर आपके दरवाजे सही तरीके से खुलेंगे और आपके काम, अ, में रुकावट आना बंद हो जाएगी। लेकिन अगर बार-बार आपके कामों में रुकावट आ रही है, परिवर्तन का समय है, अपने आप को बदलो, नहीं बदलोगे धक्के खाओगे। क्योंकि पुरानी, पुरानी लाइफ में यानी पास्ट लाइफ में, पास्ट लाइफ यानी इसी लाइफ की पास्ट में आपने वैसे भी बहुत धक्के खाए हैं ऑलरेडी और दूसरों को बहुत धक्के दिए भी हैं, तो कर्मा तो आपने बहुत ज़बरदस्त बिगाड़ा है। अब और कर्मा अगर नहीं बिगाड़ना चाहते हो तो सही तरीके से सही दिशा में आगे बढ़ो। सो, ये इस पर्सन की एनर्जी है right now. Partnership and alliance, इस वक्त में ये पर्सन को ज़रूरत है कि कोई पार्टनरशिप हो, कोई व्यक्ति हो इस पर्सन की लाइफ में जो इन्हें सपोर्ट करे, जो इन्हें कहीं ना कहीं, अ, इनको कहे कि कोई बात नहीं, मैं हूँ ना तुम्हारे साथ। और पास्ट में आप इस पर्सन की लाइफ के अंदर अवेलेबल भी थे जो इस पर्सन को बोलते थे कोई बात नहीं, मैं हूँ ना, सब ठीक हो जाएगा, सब कुछ हो जाएगा, सब हो जाएगा। लेकिन उस वक्त भी जैसे इस पर्सन ने आपकी कदर नहीं की है एंड अब आपके पर्सन को यूनिवर्स के द्वारा ऐसा बोला गया है कि अब धैर्य रखो, ठीक है, अब धैर्य रखो, अब आपको इतनी आसानी से नहीं मिलने वाला है कोई ये बोलने वाला कि कोई बात नहीं, सब ठीक हो जाएगा। बिकॉज जब मिला तब आपने कदर नहीं करी। पर प्रकृति का नियम है कि जो कुछ भी उसने आपको बहुत अच्छा दिया है, आपको बहुत अच्छी खूबसूरती दी है, बहुत अच्छी बॉडी दी है, आपको दो हाथ दो पैर दो आंखें सही सलामत दी हैं, आपको खाना दिया है दो वक्त का, आपको अच्छे पेरेंट्स दिए हैं, अच्छे स्पाउस दिए हैं, हस्बैंड वाइफ दिए हैं, आपको बच्चे दिए हैं, जो कुछ भी दिया और जिसके साथ भी आप गद्दारी करोगे फिर उसके बाद आपका तो निर्णय वही करने वाला है जिसने आपको ये सारी चीज़ें दी थी। तो अगर आपके पास सब कुछ बहुत अच्छा मिला हुआ है ना, तो उसकी कद्र करना सीखो और ज़्यादा लालच में यहाँ वहाँ भटकने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अगर आपके पास चीज़ें आपको नहीं मिली हैं और आपको कमी रही है फिर तो फिर भी एक बार को समझ में आता है, लेकिन अगर आपको चीज़ें मिली हैं तो आपको कहीं ना कहीं अपने ऊपर नियंत्रण करना आना चाहिए और आपके पास जो कुछ भी है उसको आपको सहे सहेज के रखना चाहिए। सो बेसिकली वो एनर्जी मेरे को यहाँ पर नजर आ रही है बिकॉज इस पर्सन को ना पास तक बहुत ज़्यादा सपोर्ट था आपका, आप हर इस तरह से इस पर्सन को सपोर्ट कर रहे थे कि सब ठीक हो जाएगा, सब हो जाएगा। इस वक्त में इस पर्सन की चाहत है कि कोई इनकी लाइफ में रहे जो इनको बोले कि सब ठीक हो जाएगा, मैं हूँ ना, एटसेट्रा एटसेट्रा। बट इस वक्त में आप अवेलेबल नहीं हो उस पर्सन की लाइफ में। शेडो साइड इस पर्सन के बार बार ट्रिगर हो रहे हैं, लगातार इस पर्सन के शेडोज ट्रिगर हो रहे हैं। पास्ट में अगर आपने इस पर्सन से ये कहा है कि आप गुस्सा बहुत करते हैं, आपके अंदर ईगो बहुत है, आप चालाकियाँ बहुत करते हैं, आप एक अच्छे खासे मैनिपुलेटर हैं, आप बातें घुमाते हैं, इस तरह की कोई भी बात अगर इस पर्सन से आपने पास्ट में कही है और इस पर्सन ने आपकी बात को मानने से मना कर दिया था, यानी कि डिनाइल मोड पर चले गए थे कि आप जो कुछ भी बोल रहे हैं यूं ही बोल रहे हैं, इस बात में कोई तुक नहीं है या फिर कोई सर पैर नहीं है। तो जैसे मुझे यहाँ पर मैसेज मिल रहा है कि कहीं ना कहीं आपके पर्सन की इसी तरीके की सारी चीज़ें इस वक्त में ट्रिगर हो रही हैं, सारी की सारी सरफेस करेगा यूनिवर्स। जितने लोग हैं स्पिरिचुअल जर्नी में, आपकी जर्नी जिसके भी जिस भी व्यक्ति के थ्रू ट्रिगर हुई है उसकी लाइफ में ट्रांसफॉर्मेशन मैंडेटरी है, होकर रहेगा, कोई नहीं रोक रहा है, ठीक है। आपका यूनियन होगा कि नहीं ये एक डिफरेंट केस है, लेकिन ट्रांसफॉर्मेशन तो होगा जैसे आपका हुआ है। तो वो एनर्जी मेरे को यहाँ पर शेडो से नज़र आ रही है कि लगातार शेडो साइड ट्रिगर्स हो रहे हैं, लगातार ट्रिगर्स मिल रहे हैं, शेडो साइड लगातार सरफेस आ रहे हैं। ओके, ये चीज़ यहाँ पर दिखाई दे रही है। और देखते हैं आज के दिन में ये पर्सन आपसे बातचीत करने वाले हैं, ठीक है। आज के दिन में ये पर्सन आपसे बातचीत करेंगे, आपको अपनी सारी बातें बताएंगे, ठीक है, कि इनकी लाइफ के अंदर कितनी प्रॉब्लम्स चल रही हैं, और ये आपसे भी सलाह ले सकते हैं कि आप इन प्रॉब्लम से कैसे निकले थे, आपने अपनी ट्रांसफॉर्मेशन जर्नी में किस तरीके से सारी चीज़ों को फेस किया और आप यहाँ तक कैसे पहुँचे, ये सारी चीज़ें भी आपसे पर्सन जान सकते हैं। यानी कि बेसिकली ये पर्सन आपसे सलाह ले सकते हैं। ओके, एट ऑफ वॉन्ड्स यहाँ पर क्लियरली नज़र आ रहा है एंड एट ऑफ शॉर्ट्स ये दिखाने की कोशिश कर रहा है कि आ, कहीं ना कहीं आपके पर्सन अपना रियल फेस भी आपको दिखा सकते हैं यहाँ पर, यानी कि ये बता सकते हैं कि यहाँ इनकी लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी और प्रॉब्लम्स के चलते बहुत सारी चीज़ें इस पर्सन ने बिगाड़ी भी हैं और इन्होंने आपको सच्चाई नहीं बताई कि प्रॉब्लम्स थी। तो आपका रियल, अपना रियल फेस भी ये पर्सन आपके सामने यहाँ पर रख सकते हैं। एंड सपोर्ट चाहिए ना बेसिकली इस पर्सन को, मैंने कहा ना इसको पार्टनरशिप चाहिए, इसको सपोर्ट चाहिए इस वक्त में, तो ये पर्सन डेफिनेटली ऐसी चीज़ें कर सकते हैं आपके साथ, सिर्फ और सिर्फ सपोर्ट के लिए कि आपका सपोर्ट मिले इस पर्सन को। क्वीन ऑफ वॉन्ड्स का सपोर्ट चाहते हैं, हाई प्रीस्टेस का सपोर्ट चाहते हैं, ये पर्सन चाहते हैं कि इनकी लाइफ में इनको सपोर्ट करे इस वक्त में, ट्रांसफॉर्मेशन जर्नी में आप इस पर्सन को सपोर्ट करो, इनको आगे का रास्ता दिखाओ, क्योंकि कहीं ना कहीं इस पर्सन को मालूम है कि आपके पास रास्ता है और आप इस पर्सन को रास्ता बता सकते हो, दिखा सकते हो, इन्हें आगे बढ़ने में आप मदद कर सकते हो। ये चीज़ ये पर्सन बखूबी तरीके से जानते हैं, इस वजह से ये पर्सन आपकी तरफ बड़ी उम्मीद से और आशा से देखते हुए भी नज़र आ रहे हैं। आज के दिन में इसी उम्मीद, इसी आशा के साथ ये पर्सन आपसे बात भी करेंगे एंड कहीं ना कहीं बात करेंगे तो आप भी इस पर्सन से बोलने वाले हो कि अपना रियल व्यक्तित्व, रियल पर्सनैलिटी रखो। जब आदमी दुख में होता है ना, सच बोलता है, ठीक है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जब मैनिपुलेट करना होता है तब झूठ बोलता है, बट यहाँ पर दुख में है तो आपको सच्चाई बोलेंगे और सच ही दिखाएंगे आपको। ऐसा मुझे यहाँ पर मैसेज निकल कर आ रहा है। मतलब ये रीडिंग में ये बताने की कोशिश कर रहे हैं आपके पर्सन की सच बोलना चाहते हैं आपसे, और वो भी इसीलिए ताकि आपके साथ पार्टनरशिप हो सके और इस पर्सन को काफ़ी सारी चीज़ें आसानी से प्राप्त हो सके या फिर आसानी से ये पर्सन you know इस पूरे सिस्टम से या पूरी सिचुएशन से बाहर निकल सके। ये चीज़ मुझे यहाँ पर इस पर्सन के लिए नज़र आ रही है। ओके सो गाइज, आपसे ये चीज़ कितनी रेजोनेट करती है आप मुझे comment section में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो please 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 like this video, subscribe my channel and जो कोई भी मेरे से पर्सनल रीडिंग लेना चाहता है मुझे व्हाट्सएप पे कॉन्टैक्ट कर सकता है। Thank you so much.